कोई मायने नहीं रखता कि आप कितनी बार पकड़े गए हैं, बाहर निकलने का एक रास्ता हमेशा होता है, इसलिए कभी हार ना माने। अगर आपसे कोई ये बात कहे तो आप कहेंगे कि कहना बहुत आसान होता है, करके दिखाना मुश्किल। वहीं एक शख्स है जिसने ऐसा केवल कहा ही नहीं बल्कि उसे करके भी दिखाया। मैक्सिको अपने ड्रग्स और ड्रग माफियाओं के लिए दुनिया भर में मशहूर है। ऐसे में एक और कुख्यात ड्रग माफिया ने इस धरती पर जन्म लिया। इसका नाम था EL Chapo गुजमन लावेरा। इसने पाब्लो एस्कोबार के बाद ड्रग्स की दुनिया पर अपनी धाक जमाई और अमेरिका की नाक में दम करके रख दिया। अब तक चैपो मैक्सिको की सबसे ज्यादा सुरक्षित जेल से एक नहीं बल्कि दो बार भाग चुका है। तो, तो चलिए जानते हैं EL Chapo की जेल से भागने और पकड़े जाने की कहानी। दुनिया के सबसे खतरनाक अपराधियों में से एक EL Chapo पर यूं तो कई केस दर्ज हैं, लेकिन इसे ड्रग्स तस्करी के मामले में बेहद शातिर दिमाग वाला माना जाता है। साधारण हाइट वाला ये शख्स इतना शातिर दिमाग का है कि इसने मैक्सिको से अमेरिका तक सुरंग बनाकर कई बार ड्रग तस्करी की। अपने इन्हीं कारनामों की वजह से EL Chapo को पहली बार ग्वाटेमाला से सन साल उन्नीस सौ तिरानवे में पकड़ा गया था। उस समय EL Chapo को मैक्सिको की कोर्ट ने 20 साल की सजा सुनाई। चैपो चैपो के सलाखों के पीछे जाने के बाद सरकार ने राहत की सांस ली थी। अब तक सरकार को लगा कि EL Chapo की कहानी यहीं खत्म हो गई, लेकिन सरकार गलत थी। असल में EL Chapo जेल के अंदर से भी अपना गैंग चला रहा था। उसने अंदर बैठकर ही जेल के हर उस शख्स को खरीद लिया जो बिक सकता था, और जिसने अपना ईमान नहीं बेचा उसे चैपो धमका देता या फिर उनके परिवार को जान से मारने की धमकी दे डालता। आंकड़े बताते हैं कि जब चैपो पहली बार जेल में था तब इसने इकहत्तर कर्मचारियों को खरीद लिया था, जिसका पता चैपो की जेल से भागने के बाद चला। उन्नीस जनवरी साल दो हज़ार एक यही वो तारीख थी जिस दिन चैपो पहली बार जेल से भागा था। EL Chapo की भागने में मदद किसी और ने नहीं बल्कि जेल के ही एक गार्ड ने की थी। एल चीटो एल चीटो नाम के एक गार्ड ने भागने में चैपो की मुख्य रूप से सहायता की थी। चीटो गंदे कपड़े से भरी हुई एक ट्रॉली लेकर चैपो के कमरे के बाहर आया और चुपके से चैपो की सेल का दरवाजा खोल दिया, जिससे चैपो उस कपड़े की ट्रॉली में सवार होकर हॉल से होता हुआ पार्किंग तक पहुंच गया। यहाँ उस समय केवल एक गार्ड तैनात था। इसका फायदा उठाकर वो शेवरले मोंटे कार्लो ट्रक में छलांग लगाकर वहां से फुर हो गया। रात का फायदा उठाकर चैपो जेल से बाहर तो आ गया, लेकिन उसे अब शहर से भागना था, इसलिए उसने ट्रक से उतरकर आगे का सफर एक गाड़ी से तय किया। उसने एक कार की डिक्की में छुपकर शहर को पार किया। आपको ये जानकर ताज्जुब होगा कि इस पूरे जेल ब्रेक कांड को अंजाम देने के लिए चैपो ने ढाई मिलियन डॉलर खर्च किए थे। ये पूरा पैसा जेल के कर्मचारियों को रिश्वत देने के लिए खर्च किया गया था। इस तरह से चैपो आठ साल की सजा काटने के बाद जेल से बाहर आजादी से खुली हवा में सांस ले सकता था।
लेकिन बाहर आते ही चैपो पहले से ज़्यादा ताकतवर और खतरनाक हो गया। साल 2003 में मैक्सिको का डॉन और अमेरिका के अनुसार दुनिया का सबसे शक्तिशाली ड्रग माफिया चैपो बन चुका था। जेल से भागने के 11 साल बाद तक चैपो ऐसे ही आज़ाद घूमता रहा। फिर साल फरवरी 2014 को चैपो दोबारा पुलिस के हत्थे चढ़ गया। वैसे पुलिस से बचने की उसने तमाम कोशिशें की, लेकिन इस बार उसकी सभी कोशिशें फेल हो गई। इस बार चैपो को एक सुरंग से पकड़ा गया और कहा तो ये भी जाता है कि चैपो कई दिन तक उसी सुरंग में पकड़े जाने के डर से छिपा हुआ था। हालाँकि पुलिस से बचने की उसकी ये कोशिश नाकाम रही और पुलिस ने उसे दबोच लिया। आपको बताते हैं कि दूसरी बार EL Chapo जेल से कैसे भागा। 11 जुलाई 2015 तारीख मैक्सिको के लिए एक ऐतिहासिक दिन बनने वाला था। इस दिन चैपो दोबारा से एक और हाई सिक्योरिटी जेल से भाग निकला था। इस बार चैपो ने भागने की एक नई तरकीब आजमाई। उसने जेल से एक सुरंग के सहारे भागने की योजना बनाई और उसमें वो सफल भी रहा। वो भागने में मदद करने वाली ये सुरंग उसकी सेल के बाथरूम से निकलती थी और लगभग एक मील लंबी थी। ये इतनी बड़ी और बेहतर तरीके से बनाई गई थी कि इसके अंदर से बाइक तक जा सकती थी। वहीं इसमें लाइट, हवा की व्यवस्था भी की गई थी। यहाँ तक कि सुरंग को चैपो के लिए अच्छे से साफ़ किया गया। ये सुरंग एक मील दूर एक घर में निकलती थी। मज़े की बात तो ये कि जब चैपो के लोग सुरंग बना रहे थे, तब वो गलती से चैपो के बगल वाले कमरे तक पहुँच गए। लेकिन फिर जल्द ही उन्होंने अपनी इस गलती को सुधारा और ये सुरंग बना दी। एक कांड ने फिर से मैक्सिको को पूरी दुनिया के सामने हँसी का पात्र बना दिया था। सरकार सरकार इस बार चैपो से इतना चिढ़ गई थी कि उसने चैपो की जानकारी देने वाले को लगभग तीन मिलियन डॉलर का इनाम देने की घोषणा कर दी। अब दूसरी बार चैपो ने मैक्सिको की सरकार को चकमा तो दे दिया, लेकिन इस बार वो ज़्यादा देर तक खुली हवा में सांस नहीं ले पाया। एक साल बाद ही जनवरी में चैपो को पुलिस ने फिर से पकड़ लिया। क्योंकि ये बार बार वहाँ की सरकार को धोखा देता था, इसके गुर्गे मैक्सिको में अपनी पैठ बनाए थे, इसलिए वहाँ की कोई भी जेल इतनी मुनासिब नहीं थी कि इस खतरनाक मुजरिम को वहाँ रखा जा सके। इसलिए इस बार पुलिस ने इसे अमेरिका भेज दिया। ड्रग तस्करी के दौरान चैपो का कई बार मैक्सिको की सेना से आमना सामना भी हुआ था। इसी बीच 17 अक्टूबर साल 2015 को वो घायल हो गया। जेल से भाग जेल से भागने के बाद जब उसे पूरे मैक्सिको की पुलिस, सेना, लगभग सभी सैन्य बल खोज रहे थे, तब भी वो इतना निडर था कि उसने एक अमेरिकी फ़िल्म स्टार को इंटरव्यू दे दिया। चैपो ने इंटरव्यू में कहा कि उसकी एक इच्छा है कि उसकी ज़िंदगी पर फ़िल्म बने। हालाँकि आज उसका ये सपना पूरा हो गया है और उसके ऊपर एक नहीं कई फ़िल्में बनाई जा चुकी हैं, लेकिन वो इन्हें अब कभी देख नहीं पाएगा क्योंकि शायद ही वो अब जेल से बाहर निकलेगा। इस कहानी को सुनाने के बाद हम Kissa Kahani के इस एपिसोड में बस इतना ही कहना चाहेंगे कि वो कहते हैं ना, बुरे काम का बुरा नतीजा।